जय हिंद दोस्तों, वेलकम है आपका Vijaypath Defence Education Palampur में। आज है 31 अगस्त 2021। डिस्कस करेंगे Himachal Pradesh के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर जो कि आपके आने वाले Himachal police exam, forest guard exam और जितने भी अपकमिंग एग्ज़ाम है हिमाचल के, उन सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। फाइव मिनट फाइव क्वेश्चन की वीडियो आपके लिए रहेगी, सो वीडियो को आपने पूरा देखना है, शेयर करना है और चैनल को आपने सब्सक्राइब करना है। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है आज का, टोक्यो पैरालंपिक्स में Himachal Pradesh के किस खिलाड़ी को रजत पदक मिला है? Which player from Himachal Pradesh got silver medal in Tokyo Paralympics? तो ऐसा कौन सा प्लेयर है Himachal Pradesh का जिसको सिल्वर मेडल से टोक्यो पैरालंपिक्स में नवाजा गया है? तो निशांत कुमार हिमाचल के खिलाड़ी हैं जिनको ऊंची कूद के लिए टोक्यो पैरालंपिक्स में सिल्वर मेडल दिया गया है। डिस्ट्रिक्ट ऊना से ये संबंध रखते हैं और इनके जीतने की खुशी में Himachal Pradesh सरकार ने इनको एक करोड़ रुपए देने की घोषणा की है। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि एक करोड़ रुपए देने की घोषणा हाल ही में किसे की गई है? तो निशांत कुमार को ऊंची कूद के लिए जिनको टोक्यो पैरालंपिक में सिल्वर मेडल मिला है, तो उनको एक करोड़ रुपए देने की घोषणा की गई है Himachal Pradesh सरकार के द्वारा। साथ में ही बिनावाबेन पटेल को भी सिल्वर मेडल मिला है टोक्यो पैरालंपिक्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रैम्बो ऑफ इंडियन Army के नाम से किसे जाना जाता है? Who is known as the Rambo of Indian Army? तो रैम्बो ऑफ इंडियन Army के नाम से मेजर सुधीर बालिया को जाना जाता है। ये 29 अगस्त 1999 में शहीद हुए थे जम्मू में, और इनके मरने के बाद जो है मरणोपरांत उनके शौर्य के लिए शांति काल के सबसे बड़े वीरता पुरस्कार जो कि अशोक चक्र है उनसे इनको सम्मानित किया गया था। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए कि मेजर सुधीर बालिया को किस पुरस्कार से नवाजा जा चुका है मरणोपरांत? तो उनके शौर्य के लिए सबसे बड़े जो वीरता पुरस्कार है अशोक चक्र से उनको सम्मानित किया जा चुका है। 29 अगस्त 1999 को ये शहीद हुए थे और उन्हीं के लिए हिमाचल में शहीद दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट वन है, राष्ट्रीय खेल दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो नेशनल स्पोर्ट्स डे कब मनाया जाता है? तो 29 अगस्त को नेशनल स्पोर्ट्स डे या राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है मेजर ध्यानचंद जी की याद में, जिनको कि हॉकी का जादूगर के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट वन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हाल ही में आईएचबीटी Palampur के द्वारा तैयार किए गए हींग और केसर की खेती हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मुख्य रूप से की जाएगी? तो आपको यहाँ पे बताना है कि जो आईएचबीटी है Palampur, जो कि रिसर्च वहाँ पे की जाती है कृषि से रिलेटेड, वहाँ पे हींग और केसर की खेती के लिए कुछ बीज जो हैं वहाँ पे उगाए गए हैं और वहाँ से इनको किन्नौर और लाहौल स्पीति में मुख्य रूप से इन दोनों ही हींग और केसर की जो है वो दोनों की ही खेती जो है वो किन्नौर और लाहौल स्पीति में की जाएगी। सो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, केसर की खेती जो है वो 0.24 हेक्टेयर भूमि में की जाएगी और हींग की खेती जो है वो 0.5 हेक्टेयर में की जाएगी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट वन फिफ्थ क्वेश्चन है आज की इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जनगणमन की धुन के जनक कैप्टन राम सिंह ठाकुर कहाँ के निवासी हैं? काफ़ी बार आपने सुना होगा कि जनगणमन जो है वो रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा लिखा गया है और उसकी धुन जो है वो कैप्टन रामकरण सिंह ठाकुर जी के द्वारा बनाई गई है। तो ये कहाँ के निवासी हैं? ये हैं हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला के खनियारा के ये निवासी हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और क्वेश्चन इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन्हीं के रिलेटेड एक आर्टिकल जो है वो न्यूज़पेपर में आया था, क्योंकि हिमाचल पंजाब एसोसिएशन के जो अध्यक्ष हैं राजेंद्र राजन जी, उन्होंने राम सिंह ठाकुर जी के जीवन के ऊपर एक जो है वो बुक हाल ही में लिखी है। उन्होंने उस बुक को पब्लिश किया है और इसका विमोचन जो है वो हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर जी करेंगे। सो यहाँ से ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए बनता है। सो डेली करंट अफेयर देखने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें, वीडियो को शेयर करें। हमारा हिमाचल पुलिस का भी बैच स्टार्ट हो चुका है जिसको आप एडवांस में ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के साथ ज़रूर जुड़ें जिसमें आपको डे टू डे के current affair, PDF, study materials, notes, all over सारा का सारा स्टडी मटेरियल आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करवाया जाता है। सो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा जहां से आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Vijaypath Defence Education YouTube channel. धन्यवाद।